दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Airtel Customer Care से direct बात कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी एयरटेल में किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ रही है और गाइस अगर आप जो है Airtel Customer Care से बात करना चाहते हो तो आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों Airtel Customer Care से बात करने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको अपने मोबाइल के डायलर में जाने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको जो है Airtel Customer Care Number आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो यहाँ पर आपको वन नाइन एट आपको टाइप करना है। वन नाइन एट डालने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको अपने एयरटेल नंबर से आपको कॉल करना है और गाइस जो मैं आपको बताता हूँ वही आपको जो है की प्रेस करना है।
स्वागत है। एयरटेल फाइव जी प्लस अब लाइव है।
प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए
एक दबाएं,
पोस्टपेड संबंधित जानकारी के लिए
दो दबाएं।
तो गाइस यहाँ पर आपको एक डालना है।
एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन
फाइव जी के बारे में जानने के लिए बाकी विकल्प चुनने के लिए
एक दबाएं, दो दबाएं।
सो अब यहाँ पर आपको दो डालना है।
यदि आप अपने मौजूदा एयरटेल नंबर के बारे में जानना चाहते हैं तो एक दबाएं।
किसी अन्य एयरटेल प्रीपेड नंबर के बारे में जानने के लिए
दो दबाएं।
सो यहाँ पर हम जो है एक डालेंगे।
दोबारा सुनने के लिए शून्य दबाएं। पिछली सूची के लिए सात दबाएं। मुख्य सूची के लिए आठ दबाएं।
तो गाइज़ यहाँ पर पूरा बोलने के बाद आपको यहाँ पर जो है एक प्रेस करना है। अपने ही नंबर पर अगर आपको डिटेल चेक करनी है तो गाइज़ आपको यहाँ पर एक प्रेस करना है और दूसरे नंबर पर डिटेल चेक करनी है तो आपको दो प्रेस करना है।
अपने स्मार्टफोन पर बेहतरीन कॉल क्वालिटी और वोल्टी ऑप्शन को ऑन करें।
उनतीस मई दो हजार तेईस।
तो यहाँ पर आपके जो है आपके जो भी अभी एक्टिव प्लान होगा उसकी डिटेल्स यहाँ पर ये बताएगा। उसका जो है अभी ये कुछ टाइम आपको वेट करना है। यहाँ पर पंद्रह से बीस सेकंड तक यहाँ पर ये जो आपकी जो भी डिटेल्स है पैक डिटेल्स वो यहाँ पर बताता रहेगा। उसके बाद में आपको जो है कुछ की प्रेस जो मैं आपको बताता हूँ वही आपको प्रेस करनी है।
आपके प्रीपेड मोबाइल का अकाउंट बैलेंस है शून्य।
सो यहाँ पर आपको कुछ टाइम इसे जो है बोलने देना है। इसके बाद आपको जो है
इंटरनेट काम ना करने, सिम खो जाने और कॉल ना कर पाने या रिसीव करने या एस एम एस भेजने से संबंधित समस्या की रिपोर्ट करें।
एक दबाएं।
अपना अकाउंट बैलेंस, वैधता, डेटा बैलेंस, thanks reward, आखिरी कटौती, पी यू के और अपना मोबाइल नंबर जानने के लिए
दो दबाएं।
Hello tune, do not disturb Z pack, smart pack और डेटा पैक के लिए
सो अब गाइस यहाँ पर आपको दो प्रेस करना है।
अपना नंबर रिचार्ज करने, आई we are भाषा को बदलने या अपील दर्ज करने के लिए
चार दबाएं। दोबारा सुनने के लिए शून्य दबाएं।
तो गाइज अभी जो है कम्प्लीटली इसने बोल दिया। अब गाइज पूरा बोलने के बाद आपको यहाँ पर दो प्रेस करना है। मैंने दो बार दो प्रेस किया, आपको एक ही बार प्रेस करना है, क्योंकि गाइज यहाँ पर जो है पूरा बोलने के बाद प्रेस करोगे तभी यहाँ पर आपका की
अपना अकाउंट बैलेंस, वैधता और डेटा बैलेंस जानने के लिए।
एक दबाएं।
वैलिड रहेगा।
एयरटेल thanks rewards की जानकारी के लिए दो दबाएं। अपने नंबर पर हुई आखिरी पांच कटौतियां और रिचार्जेस के लिए तीन दबाएं। अपना पीयू के नंबर या मोबाइल नंबर जानने के लिए चार दबाएं। दोबारा सुनने के लिए शून्य दबाएं। पिछली सूची के लिए सात दबाएं। मुख्य सूची के लिए आठ दबाएं। हमारे कस्टमर सर्विस स्पेशलिस्ट से बात करने के लिए नौ दबाएं।
तो अब गाइज यहाँ पर आपको नौ प्रेस करना है।
कृपया लाइन पर बने रहें। आपकी कॉल कस्टमर सर्विस स्पेशलिस्ट को ट्रांसफर की जा रही है। ये कॉल सर्विस क्वालिटी की जांच के लिए रिकॉर्ड की जा सकती है।
नमस्कार, एयरटेल में स्वागत है। मैं आपसे क्या सहायता कर सकता हूँ?
नमस्कार सर, वो मैंने रिचार्ज करवाया था एयरटेल में, अभी नेट नहीं चल रहा है सही से।
जी सर, मुझे पूरी सहायता की सर, हमारे परेशानी का सामना करना पड़ा। सर, आपने इसी नंबर से रिचार्ज किया जिस नंबर कॉल कर रहे हैं?
जी जी मैंने इसी नंबर से करा है।
जी, इसके अंदर डाटा सही नहीं सही नहीं चल पा रहा है सर।
तो गाइज कुछ इस तरीके से आप जो है अपने Airtel Customer Care से डायरेक्ट कॉल पर बात करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।